Hello friends, welcome to Step Up IAS and we are going to start our news analysis. तो आज ट्वेल्थ अगस्त है और जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है उसको देखते हैं। सबसे पहला जो न्यूज़ है वो ऑपरेशन मदद को लेकर के है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये जानना कि ऑपरेशन मदद क्या है और कहाँ पर चलाया जा रहा है। तो साउदर्न नवल कमांड के द्वारा ये ऑपरेशन कोची जो कि केरला में पड़ता है वहाँ पर अभी लॉन्च किया गया है ऑपरेशन मदद को, ठीक है। चूँकि काफ़ी दिनों से ये न्यूज़ में है, जो इडुक्की डैम है, हमने इसके बारे में डिस्कस भी किया था कि बहुत ज़्यादा रेनफॉल होने की वजह से वहाँ का पानी बाहर आ रहा है और ऐसा माना जा रहा है कि एक बहुत बड़ा डिज़ास्टर क्रिएट हो सकता है। तो उसी के लिए, उसको बचाने के लिए एक डिज़ास्टर रिलीफ ऑपरेशन चलाया जा रहा है केरला में, जिसका नाम है ऑपरेशन मदद, ठीक है। और वहाँ पर I N H S Sanjeevani को डिप्लॉय किया गया है कि अगर कोई ऐसी सिचुएशन आती है इसमें कि मेडिकल असिस्टेंस देने की ज़रूरत पड़ेगी तो वो वहाँ पर काम करेगी। तो याद रखिएगा ऑपरेशन मदद कौन से एरिया में चलाया गया था और किस वजह से इसको लॉन्च किया गया है, ठीक है। अगला न्यूज़ है S C O peace mission, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। S C O mean Shanghai cooperation organisation. पहली बात आप याद रखें कि ये बाइनली होता है, मतलब दो साल में एक बार इस मिशन को ऑर्गेनाइज़ किया जाता है या इस एक्सरसाइज को ऑर्गेनाइज़ किया जाता है। किसके द्वारा? S C O member state के द्वारा। और इस बार 2018 में ये रशिया के द्वारा कंडक्ट किया जा रहा है जॉइंटली। ये एक जॉइंट एक्सरसाइज होता है और रशिया में इसको अभी कंडक्ट किया जा रहा है। इम्पॉर्टेंट इसलिए है बिकॉज इंडिया ने 2017 में फुल मेंबरशिप हासिल की थी एससीओ की, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की, राइट। उसके बाद हमारे लिए काफ़ी हिस्टोरिक ओकेजन होगा जिसमें इंडिया भी पार्टिसिपेट करने जा रहा है इस, इस पीस मिशन के दौरान, ठीक है। And it will involve tactical level operations in an international counter insurgency और द काउंटर टेररिज्म. तो ये जो टेररिज्म का एनवायरनमेंट बन चुका है या इंसर्जेंसी का जो माहौल है उसको काउंटर करने के लिए इस मिशन को ऑर्गेनाइज किया जाता है, इस एक्सरसाइज को ऑर्गेनाइज किया जाता है एससीओ मेंबर स्टेट के द्वारा। अब आइए थोड़ी सी जानकारी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के बारे में ले लेते हैं। ये एक यूरेशियन पॉलिटिकल, इकोनॉमिकल और मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन है, याद रखिएगा। और इसको बनाया गया था China, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan और उज्बेकिस्तान के द्वारा, ठीक है। इसके बाद 2017 में इंडिया और पाकिस्तान दोनों को ही फुल मेंबरशिप दे दी गई कजाकिस्तान अस्ताना में, यानी अस्ताना जो एरिया है कजाकिस्तान में, वहाँ पर फुल मेंबरशिप 2017 में इनको दी गई। इसके अलावा अगर हम ऑब्जर्वर स्टेटस की बात करें कि कौन से ऐसे स्टेट है जिनके पास की ऑब्जर्वर स्टेटस है एससीओ का, तो वो है ईरान, मंगोलिया, बेलारूस और अफगानिस्तान। एक और इम्पॉर्टेंट बात यह है यहाँ पर कि चाइनीज़ और रशियन ये दो लैंग्वेज हैं जो कि ऑफिशियल वर्किंग लैंग्वेज हैं एससीओ के, याद रखना है। चाइनीज़ और रशियन दो ऑफिशियल लैंग्वेज है। देखिए ऐसे ऑर्गेनाइजेशन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं जहाँ पर इंडिया फुल मेंबर की तरह पार्टिसिपेट कर रहा हो, तो वहाँ की छोटी-छोटी बातें भी हमारे लिए ज़रूरी हो जाती हैं। तो याद रखना है कि दो ऑफिशियल लैंग्वेज है, एक चाइनीज़ और एक रशियन।
इसके अलावा रैट्स एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो एससीओ के अंतर्गत ही आता है, रीजनल एंटी टेररिस्ट स्ट्रक्चर। इसका हेडक्वार्टर है ताशकंद, उज्बेकिस्तान में, और ये परमानेंट ऑर्गन है एससीओ का, ठीक है, जिसका काम क्या है तो जाहिर सी बात है टेररिज्म, एक्सट्रीमिज्म, इन सबको काउंटर करना और साथ ही साथ कोऑपरेशन लेकर के आना एससीओ मेंबर स्टेट के बीच में टू काउंटर दीज फैक्टर्स, ठीक है। तो कुछ इंपॉर्टेंट बातें हमने देखी एससीओ से जुड़ी हुई। और अब अगले न्यूज़ पे चलते हैं, परिवेश। परिवेश का फुल फॉर्म यहाँ पर लिखा हुआ है proactive responsive facilitation by interactive and environmental single window hub. इसको रिसेंटली लॉन्च किया है प्रधानमंत्री जी ने, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने। एंड ये एक single window integrated environmental management system होगा। मतलब जितने भी क्लियरेंसेस होते हैं एनवायरनमेंट से जुड़े हुए वो यहीं इसी विंडो पर मिल सकेंगे लोगों को। और इसको लॉन्च किया गया है अभी वर्ल्ड बायोफ्यूल डे के उपलक्ष्य पर। एक और बात याद रखिएगा कि इसको डेवलप किया गया है ministry of environment, forest and climate change, साथ ही साथ इसको टेक्निकल सपोर्ट दिया गया है नेशनल इंफॉर्मेटिक सेंटर के द्वारा, that is NIC, ठीक है। इसका क्या रोल होगा तो ऑनलाइन सबमिशन, मॉनिटरिंग, मैनेजमेंट, ये सारा इसका काम होगा। और स्टेट, सेंटर और डिस्ट्रिक्ट लेवल की जो अथॉरिटीज़ होती हैं उनसे एनवायरनमेंट क्लियरेंस लेने के लिए ये पूरा काम करेगा, ठीक है। तो कुछ इंपॉर्टेंट बातें हमने देखी परिवेश से जुड़ी हुई, याद रखिएगा। अगला न्यूज़ है investors conference for the holistic development of island. अगर आपने पहले इस न्यूज़ को नहीं पढ़ा है तो आप जान लें कि बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है ये, because, uh, इसमें आइलैंड को डेवलप करने की बात की जा रही है। जो अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप का एरिया है हमारा, वहाँ पे जो छोटे-छोटे आइलैंड्स हैं उनको दोबारा से बचाने की बात की जा रही है, उसको दोबारा से रिफॉर्म करने की बात की जा रही है इसके माध्यम से। आयोग और मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स दोनों ही साथ में पार्टिसिपेट कर रहे हैं और इसके लिए ही आइलैंड डेवलपमेंट एजेंसी आईडीए, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बनाया गया था एपेक्स बॉडी के तौर पे 2017 में, ठीक है। सो that इस एजेंसी के माध्यम से यहाँ पर हॉलिस्टिकली काम किया जा सके इन आइलैंड्स पर। तो इनका क्या काम होगा, ये टोटल 10 आइलैंड्स को डेवलप करने जा रहे हैं फर्स्ट फेज में, अंडमान निकोबार एंड लक्षद्वीप दोनों ही जगहों पर। तो वहाँ पर रोरो फेरी सर्विसेज जैसी चीज़ें, desalination plants, digital connectivity, green energy, ये सारी चीज़ें फर्स्ट फेज में वहाँ पर डेवलप की जाएंगी उन आइलैंड्स पर, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं, याद रखिएगा। अब थोड़ा इमेज के तौर पे देख लेते हैं अंडमान निकोबार आइलैंड और लक्षद्वीप। देखिए यहाँ पर इसका लोकेशन उल्टा है, लेकिन अगर आप इंडिया की बात करें तो यहाँ पर है अंडमान निकोबार का रीजन और यहाँ पर है लक्षद्वीप आइलैंड, ठीक है। तो अंडमान निकोबार आइलैंड कहाँ पे पाया जाता है? बे ऑफ बंगाल में। और लक्षद्वीप आइलैंड कहाँ पाया जाता है? अरबियन सी वाले रीजन में, ठीक है।
अब ये कुछ अंडमान निकोबार के आइलैंड्स का नाम लिखा हुआ है, आप इसको ज़रूर याद रखें। क्रोनोलॉजी भी इसकी याद रख सकते हैं कि नॉर्थ अंडमान है, फिर मिडल अंडमान, फिर लोअर अंडमान और लिटिल अंडमान, इस तरीके से सीक्वेंस है। और यहीं पर अंडमान और निकोबार के बीच में टेन डिग्री चैनल है जो एक दूसरे को सेपरेट करती है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इसी की तरह यहाँ पे लक्षद्वीप है जिसका कि कैपिटल कवरती है और यहाँ पे छोटे छोटे आइलैंड्स बने हुए हैं जिसका नाम आप थोड़ा सा देख सकते हैं अगर पूछ लिया गया तो। तो कुछ इंपॉर्टेंट बातें हमने देखी यहाँ पर। और अब इंस्टीट्यूशनल इन्फॉर्मेशन की बात करते हैं। कल न्यू बैच लॉन्च किया जा रहा है हिंदी माध्यम में इकोनॉमी के सब्जेक्ट से। आप मॉड्यूल वाइज भी इस बैच में आ सकते हैं इकोनॉमी के सब्जेक्ट के लिए। एंड अगर आप पर्सनल गाइडेंस में जुड़ना चाहते हैं, फाउंडेशन कोर्स अगर आपने कहीं से किया हुआ है या आप Delhi तक नहीं आ पा रहे हैं, तो आप हमसे ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों ही माध्यम से पर्सनल गाइडेंस के थ्रू जुड़ सकते हैं, जिसमें कि आपको इंटेंस आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस और टाइम मैनेजमेंट और सेल्फ स्टडी का तरीका सिखाया जाता है और साथ ही साथ कुछ टॉपिक्स वगैरह को भी डिस्कस किया जाता है। इसमें ये टाइम मैनेजमेंट की डायरी होती है जिसके हेल्प से आपको सुपरवाइज किया जाता है। इसके बारे में डिटेल से जानकारी लेने के लिए आप हमें इन नंबर्स पर कॉल करें। और अब कल के क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं। क्वेश्चन था जीएसटी काउंसिल से जुड़ा हुआ और इसका सही आंसर है सी। That means इसमें प्राइम मिनिस्टर इन्वॉल्व नहीं है जीएसटी काउंसिल में। टू सेवेंटी नाइन आर्टिकल ए है जो कि बात करता है जीएसटी काउंसिल की, और इसमें यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर, इसके अलावा यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट और अदर मिनिस्टर्स होते हैं, इनका नाम आप देख लीजिएगा। तो ये आपको याद रखना है। So thank you, thank you very much for being with me है वाचिंग डिस्कशन। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर कीजिए as much as you can. And आपको इस वेबसाइट पर जाकर पीडीएफ मिल जाएंगे, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। W W W dot step up I S dot com. Front page पर ही आपको पीडीएफ का लिंक मिल जाएगा, आप इसको वहां से डाउनलोड कर लें। Thank you.